हेलो दोस्तों, मैं हूँ आपका अपना the book guy और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं zero to one book की Hindi summary, जिसे लिखा है पीटर थिल ने। दोस्तों, पीटर थिल एक दिग्गज उद्यमी और निवेशक हैं। ये किताब आपको ये बताती है कि कैसे हम उन नई चीज़ों को बनाने के लिए असामान्य तरीके खोज सकते हैं। थिल अपनी शुरुआत हमेशा विपरीत आधार से शुरू करते हैं। वे कहते हैं कि हम भले ही तकनीकी ठहराव के युग में रहते हैं, भले हम मोबाइल उपकरणों से विचलित हों, लेकिन तब भी हम नई चीज़ों को खोज सकते हैं। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। दोस्तों, zero to One में पेपाल के को फाउंडर और वेंचर कैपिटलिस्ट पीटर थिल कहते हैं कि नई चीज़ें बनाना आर्थिक रूप से लाभ कमाने का सबसे अच्छा तरीका है। साथ ही मानव प्रगति के लिए एकमात्र रास्ता है। हालाँकि आज टेक्नोलॉजी स्थिर हो गई है। हम जो करते हैं या बनाते हैं, उनमें से ज़्यादातर वही रहता है जो पहले से बनाया जा चुका है, क्योंकि कुछ नया बनाने की अपेक्षा कॉपी करना आसान है। थिल कहते हैं कि कॉपी करना या पहले से बने चीज़ों को अपडेट करना ये दुनिया को वन से एन की तरफ़ ले जाता है। हालाँकि कुछ पूरी तरह से नया बनाना हमें ज़ीरो से एक तक ले जाता है। थिल कहते हैं बिज़नेस में हर चीज़ एक ही बार होती है। अगला बिल गेट्स ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं बनाएगा। अगले लेरी पेज या सर्जिन बर्न सर्च इंजन नहीं बनाएँगे और अगला Mark Zuckerberg social network site नहीं बनाएगा। अगर आप इन लोगों को कॉपी कर रहे हैं तो आप इनसे कुछ नहीं सीख रहे। ग्रोथ हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल हो सकती है। सफलता की नकल करना हॉरिजॉन्टल प्रोसेस के समान है, जो वन से एन तक जाता है। इसी तरह के उन्नति को कल्पना करना आसान है, क्योंकि वर्तमान में पहले से मौजूद है। वर्टिकल प्रोग्रेस के लिए पूरी तरह से कुछ नया करने की आवश्यकता होती है। ज़ीरो से एक तक जाना कल्पना करना अधिक कठिन है, क्योंकि हमने इसे पहले नहीं देखा, इसलिए मार्केट के मोनोपोली बनाने में मदद करता है। उदाहरण के लिए, एक टाइपराइटर के साथ शुरू करना और सब टाइपराइटर का निर्माण करना हॉरिजॉन्टल प्रोग्रेस करना है। वहीं दूसरी तरफ़ टाइपराइटर के साथ शुरू करना और एक वर्ड प्रोसेसर का निर्माण करना वर्टिकल प्रोग्रेस है। टेक्नोलॉजी ज़ीरो से वन तक जा रही है तो ये वर्टिकल प्रोग्रेस है। इसमें कुछ भी नया और बेहतर शामिल है, जो सिर्फ़ कंप्यूटर तक सीमित नहीं है। दोस्तों, इस बुक से सीखने वाली पाँच बातें ये हैं। ज़ीरो से वन की तरफ़ बढ़ें, वन से एन नहीं। बेशक एक मॉडल की नकल करना कुछ नया करने की तुलना में आसान है। वो करना जो हम पहले से ही जानते हैं कि कैसे करना है और दुनिया को वन से एन तक ले जाता है। लेकिन हर बार जब हम कुछ नया बनाते हैं तो हम ज़ीरो से एक तक जाते हैं। वन से एन तक जाना एक मौजूदा मॉडल की नकल करना होता है, लेकिन ज़ीरो से एन तक जाना कुछ नया और ताज़ा करने का प्रयास होता है। जब बिल गेट्स ने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड बनाया तो उनकी कंपनी ज़ीरो से एक तक गई। जब लेरी पेज और सर्गेई ब्रिन ने गूगल बनाया तो उनकी कंपनी ज़ीरो से एक हो गई। इसी तरह जब गूगल ने माइक्रोसॉफ्ट की कॉपी करने की कोशिश की और गूगल डॉक्स बनाया तो ये भी वन से एन का शंख था।
थिल स्टार्टअप्स के महत्व को नोट करते हैं, क्योंकि अधिकांश Startup कुछ नया बनाने पर ध्यान केंद्रित करते हैं, ज़ीरो से एक तक जा रहे हैं। Startup जोखिम को गले लगाते हैं, जो कि दुनिया को बेहतर बनाने के लिए एक मिशन है, जबकि स्टेब्लिश्ड कॉरपोरेशन जोखिम से दूर भागते हैं और अपने रेवेन्यू में सुधार करने लगते हैं। प्रत्येक क्षण एक बार होता है। थिल का मानना है कि व्यापार में प्रत्येक क्षण केवल एक बार ही होता है। अगले बिल गेट्स एक ऑपरेटिंग सिस्टम का निर्माण नहीं करेंगे। अगला लेरी पेज या सर्गी ब्रिन इंजन नहीं बना सकते और अगले Mark Zuckerberg social network site नहीं बनाएँगे। यदि आप इन लोगों को कॉपी कर रहे हैं तो आप उनसे सीख नहीं रहे हैं। एंटरप्रेन्योर सीखने का कोई फॉर्मूला नहीं है। एंटरप्रेन्योर सीखने का कोई फॉर्मूला नहीं है, क्योंकि इसमें हर एक इनोवेशन नया और अनोखा होता है। किसी भी अथॉरिटी इस बात को ठोस रूप से नहीं बता सकती कि कैसे ज़्यादा इनोवेटिव होना चाहिए। वास्तव में मैंने देखा है कि सबसे शक्तिशाली पैटर्न ये है कि सफल लोग अनएक्सपेक्टेड तरीकों से अपना मूल्य खोज लेते हैं और वह ऐसा इसलिए कर पाते हैं क्योंकि वे सूत्रों के बजाय अपने व्यापार के सिद्धांत के बारे में सोचकर ज़्यादा काम करते हैं। प्रगति मोनोपोली से आती है, प्रतिस्पर्धा से नहीं। एक कॉम्पिटिटिव बिजनेस में मुनाफे की कमी समस्या हमेशा रहती है। उदाहरण के लिए, आप माउंटेन व्यू में उन रेस्टोरेंट में से एक चला रहे हैं। अगर आप अपने दर्जनों कंपटीटर से अलग नहीं हैं तो अपने जीवित रहने के लिए कड़ी मेहनत करनी पड़ेगी। यदि आप कम मार्जिन के साथ सस्ती भोजन की पेशकश करते हैं तो आप शायद कर्मचारियों को केवल न्यूनतम वेतन का भुगतान कर सकते हैं और आपको अपनी हर क्षमता को निचोड़ने की आवश्यकता होगी। यही कारण है कि छोटे रेस्टोरेंट में दादी को रजिस्टर में काम करवाने के लिए बच्चों के पीछे बर्तन धोने के लिए रखा जाता है। गूगल जैसा मोनोपोली बनाना अलग है, क्योंकि इसमें किसी के साथ प्रतिस्पर्धा करने की चिंता नहीं है। इसीलिए इसके वर्कर्स और प्रोडक्ट्स का पूरी दुनिया पर गहरा प्रभाव पड़ता जा रहा है। गूगल का आदर्श वाक्य है, बुराई मत करो, एक ब्रांडिंग चाल, लेकिन ये भी एक तरह का व्यवसाय है जो अपने अस्तित्व को खतरे में डाले बिना नैतिकता को गंभीरता से लेने के लिए पर्याप्त रूप से सफल है। व्यापार में या तो पैसा एक महत्वपूर्ण चीज़ है या सब कुछ। मोनोपोलिस्ट पैसा बनाने के अलावा अन्य चीज़ों के बारे में सोच सकते हैं, जबकि सही प्रतिस्पर्धा में नॉन पोलिपिस्ट ऐसा नहीं कर सकते। परफेक्ट कंपटीशन एक व्यवसाय है जो आज के मार्जिन पर ध्यान केंद्रित करते हैं और ये संभवतः लॉन्ग टर्म भविष्य के लिए योजना ही बन सकता। केवल मोनोपोली प्रॉफिट एक व्यवसाय को अस्तित्व में बनाए रखने के लिए रोज के संघर्ष को पार करने की अनुमति देती है। तो मोनोपोली अंदर से सभी के लिए अच्छा है। एक मोनोपोली मार्केट बनाना कस्टमर को अच्छा वैल्यू प्रदान करता है। यदि आप किसी चीज़ के लिए बाज़ार में एकमात्र विकल्प हैं तो आप कीमत बढ़ा सकते हैं। दूसरों के पास खरीदने के लिए आपके अलावा कोई और विकल्प नहीं होगा। लेकिन जिस दुनिया में हम रहते हैं वो गतिशील है। हम नई और बेहतर चीज़ों का आविष्कार कर सकते हैं। क्रिएटिव मोनोपोलिस्ट दुनिया में पूरी तरह नई श्रेणियों को जोड़कर अधिक ग्राहकों को अधिक विकल्प देते हैं। रचनात्मक एकाधिकार यानी कि मोनोपोली सिर्फ समाज के लिए नहीं बल्कि इसे बेहतर बनाने के लिए एक शक्तिशाली इंजन है। अंतिम चाल भी आपको पहला स्थान प्राप्त करवा सकती है।
शायद आपने फर्स्ट मूवर एडवांटेज के बारे में सुना होगा। यदि आप एक बाजार में प्रवेश करते हैं तो आप मार्केट में महत्वपूर्ण हिस्सेदारी पर कब्जा कर सकते हैं, जबकि प्रतिस्पर्धी शुरू करने के लिए संघर्ष करना पड़ता है। ये काम भी करता है, लेकिन पहले बढ़ना एक नीति है, लक्ष्य नहीं, जो वास्तव में मायने रखता है कि आप भविष्य में कैश फ्लो कैसे उत्पन्न करेंगे। द फर्स्ट मूवर एडवांटेज में कोई भी आपकी बराबरी नहीं कर सकता या आपसे आगे निकल सकता है। इससे अच्छा विकल्प यह है कि आप लास्ट मूवर बनने का सोचें, अर्थात एक विशिष्ट बाजार में अंतिम महान विकास करना और वर्षों तक मोनोपोली मार्केट का आनंद लेना। दोस्तों, ये थी book summary zero to one की। आपको ये book summary कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। और साथ ही अगर आप ये बुक पढ़ना चाहते हैं तो इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और अगर आप रिच डैड पुअर डैड जैसी कई बुक्स की फुल ऑडियो बुक सुनना चाहते हैं तो उसका लिंक हमारे चैनल के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। सबसे इम्पोर्टेंट बात, तो दोस्तों अगर आप हमें सपोर्ट करना चाहते हो तो सुपर थैंक टैब अब हमारे चैनल पर इनेबल हो गया है। आप जाकर वहां पर हमें सपोर्ट कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो में अगली समरी के साथ। धन्यवाद।